हालो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब आज मैं आपको यह कैबल स्वेटर बनाना सिखाऊंगी बहुत एजी पैटर्न है थोड़ा आप वीडियो पूरा देखेगा तो आपको ठीक से समझ में आएगा तो यह जो मैं बनाया है स्वेटर तो इसमें मु चैनल को उक तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रीज आप सब्सक्राइब कर लिजिए और नॉटिफिकेशन बैक को जो दुबा दीजिए जैसे मेरे आने वाले वीडियो को नॉटिफिकेशन आपको विलता रहे तो दिखिए जो सब्सक्राइब बनाएंगे इसके बने आगे वाले में थोड़ी सी जादा रहेंगी तो पहले फ्रंट वाला बनाएंगे उसके पाद बैक वाला बनाएंगे तो देखिए यह जो पैटन बना रहे हूं मैं इसमें वो दो रोग का रिपीट पैटन है तो यहां पर देखिए मैंने बनाऊंगी 70 चैन तो यह 7 औ कि बना रहे हूं इसके लिए मैंने 4 प्लाय यांड लिए हां लेकिन यह भी यांड ने बहुत पतली है यखी बहुत पतली यांड है और यह्प्सकी क्रोशिया है पहले सना है कर चाह जो और साइस बना रहे हैंакर को यहांड ना लग है यांड ना लग है तो आपको चासना अपनी है और उसके हिसाब से उसका जस्त राधा करके चैंस बना लेनी है तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ जो 70 चैंस है वो 14 के multiple चैंस है तो यहाँ तो मैं 14 के multiple बना रही हूँ लेकिन देखिए अगर थोड़ा सा भी ज़्यादा करेंगे तो 14 chains आप बढ़नाएंगे तो वो काफी ज़्यादा बढ़ जाएगा तो मैं आपको आगे आगे बताऊंगी कि आप उसको adjust कैसे कर सकते हैं तो पहले मैं यहां 70 chains बना लेती हैं तो देखें यह 70 chains बना लिए हमने उसके बाद 2 chains और बनाएंगे 1 और यहां से देखें 1, 2, 3 stitch चोड़ेंगे और जो 4th वाला है वहां से हर एक stitch में एक डबल कुरूशिया बना रहा है ठीक है तो 1st row में तो हम हर एक chain में एक डबल कुरूशिया बनाएंगे तो इसको बनाके मैं लास्ट में आजाते हैं अब दिखी क्या करेंगे यह second row बनाएंगे अभी मैं आपको second row और बता देती हूं फिर आपको बताऊंगे कि अगर कोई size adjust करना होगो तो आप किस तरीके से करेंगे chain 1 बनाएंगे और इस तरफ पलटेंगे और यह जो chain 1 है वह हमारा stitch नहीं है यह जो first वाला space है यहीं पर हमें first double crochet बनाना है और जो हमने starting में chain 3 छोड़ी थी वह हमारा first double crochet है तो उससे हमें जरूर बनाना है last में भूलना नहीं है यह दिखी है one two three और यह four double crochet बनाना है ठीक है अब दिखी क्या करना पैटन डालना है पैटन बहुत easy है आपको थोड़ा सध्यान देंगे समझ मैंगा दो रोका repeat pattern है दागी को दो पर लपिटेंगे one two triple crochet देंगे one two three stitch चोड़ेंगे और जो fourth वाला है उसको front post triple crochet बनाना है यह देखिए fourth वाला क्या हमने stitch में इस तरीक से डाला और यह देखिए यह 2 में से निकालेंगे पहले फिर 2 में से निकालेंगे और फिर दो बार धागला पीटेंगे next वाले stitch में भी front post triple crochet बनाएंगे one two three फिर से धागला पीटेंगे 3rd वाले में डारेंगे और इसमें भी 1,2,3 ठीक है अब देखिए फिर से धागला पेटेंगे दो बार अब यह जो हमने छोड़े थे देखिए 1,2,3 यह जो 1st वाला है इसमें पहले बनाएंगे इसमें भी front post बनाना है लेकी 1,2,3 फिर से धागला पेटा 2nd वाले में बनाएंगे 1,2,3 फिर 3rd वाले में बनाएंगे 1,2,3 आप देखिए बेच में हम यहां पे यह स्टिच आपको confuse नहीं होना यहां पे स्टिच आपका यहां तक आपने बनाएं अब यह वाले जो स्टिच है यहां से आपको 8 double crochet बनाना है हर एक स्टिच पे 1,1 double crochet बनाना है 1,2,3,4,5,6,7,8 अब देखिए फिर से दो बार्धा गाला पेटेंगे यह 3 स्टिच छोड़ेंगे 1,2,3 और जो फूर्थ वाला है उसको फ्रंट पोस बनाएंगे जैसे हमने पहले बनाया था सेम वैसे ही बनाना है तो यह तो first row है हमारी और इसके बाद second row है वही दो row repeat करनी है आपको जब तक हमें neck का जहां से हमें neck start करनी है वहां तक हम नहीं पहुंच जाएंगे तब तक कि पर से देखिए आप यह जो पीछे हमने रह गए थे उनको बनाएंगे वान टू और यह त्री फिर से देखिए यहां से eight double crochet बनाएंगे और फिर यहां पर eight double crochet के बाद यह वाला pattern बनाएंगे तो इस रोकों में last तक बना किया जाती है तो देखिए रो के last में आ गए यहां पर देखिए फोर स्टिच वहां पर हमने भी फोर स्टिच छोड़े थे फस्ट में अब देखिए यहां पर भी one two three और यह नहीं स्टार्टिंग में जो चैन three skip की थी वह भी हमारा first double crochet है तो उसमें एक आपको double crochet बनाना है आप देखिए second row बनाएंगे यह और वो यही दो repeat करनी है चैन one बनाएंगे इस तरफ पलट जाएंगे चैन वन हमारा स्टिच नहीं है परस्ट वारे स्टिच में एक one double crochet बनाएंगे तो यह देखिए one two three four अब देखिए क्या करना है हमें यह जो six स्टिच है यह देखिए आपको यह three और यह three सब को back post बनाना है यह देखिए back post बनाना है यह देखिए पीछे की तरफ से बनाना है यह देखिए third वाला स्टिच है अब यह वाले जो है इनको बनाएंगे back post यह three स्टिच है two three फिर देखिए यहां से हर एक स्टिच पर एक एक स्टिच बनाएंगे जो eight स्टिच है उन पर और फिर जो यह जो six स्टिच है बीच के इनको back post बना देंगे तो इस तरो को भी मैं बना के लास्ट में आ जाते हैं तो देखिए last stitch जो हम बनाएंगे chain one और first double crochet से start कर रहे हैं तो last जो stitch बनेगा वो chain one और जो first double crochet होगा उसके बीच में बनेगा हर बार जब हम chain one से श्रूप कर रहे हैं तो इस तरीके से बनाएंगे अब देखिए आपको कर जी adjust करने है stitch जैसे आपको कोई size छोटा आ रहा है तो आपको क्या करना है यहां पर देखिए हम नहीं यह 8 chain का gap जो 8 stitch का gap दे रहे हैं आप यहां पर 4 कर सकते हैं 6 कर सकते हैं ठीक है इस तरीके से इसको यहां बीच में बहुत जादा gap नहीं देना है कम नहीं करना है 4 यह 6 कर सकते हैं आप इसको और इस तरीके से आप adjust कर सकते हैं जब हम बीच में अगर 4 का gap देंगे तो यहां पर 2 stitch होंगे फिर 4 का gap यहां पर होगा यहां होगा फिर last में 2 का gap होगा 6 का देंगे तो 3 का यहां होगा फिर 6 6 का यहां होगा और last में भी 3 का होगा तो इस तरीके से आप आप size को adjust कर सकते हैं अगर कोई और size बना रहे हैं तो ठीक है यह आपके क्रोश्या में और stitches में changes हैं धागे में changes हैं अब देखें मैं एक रो और बताऊंगे फिर वही रो आपको repeat कर नहीं है बस यह वाली रो आपको बताऊंगे chain one बनाएंगे इस तरफ फल्टेंगे और देखें यह first four जो stitch है इसमें one one double crochet बनाएंगे लास्ट में आएंगे तो यह जो chain one और first double crochet है इन दोनों के बीच में stitch बनाएंगे और अगर आपके कोई problem हो या कोई query हो ता आप मुझे instagram और facebook पर follow कर लीजिए और वहां पर आप मुझे question पूछ सकते हैं कोई query हो तो वह भी मैं वहां पूकी अच्छा से solve कर सकते हैं तो उन दोने के link जो होंगे मैं description box में देदूँगी तो आप महां जाके follow कर लीजिएगा अब देखी क्या करना है अब जब हमने पीचे से back post बनाए तो front में यह ऐसा आगया फिर सामें वही करना है देखी दो बार धागाला पीटेंगे देखी यह one two three जो stitch है one two three इनको छोड़ेंगे और यह जो fourth वाला है इसको front post बनादेंगे triple front post बनाना है two three जब आप बनाएंगे थोड़ा आगे जाते वक्त जब आप आगे जाएंगे तो भी pattern अच्छा सा दिखने लगेगा अभी starting में थोड़ा ठंग से दिखने रहा और दिखेंगे यह जो पहले की three है इनकों बाद में बनाएंगे और देखिए इसमें अभी हमने बार्डर न तो आपको बॉर्डर के लिए जगे छोड़नी है इसको हम बनाएंगे जहां तक हमें गला चाहिए तो आपको बॉर्डर के लिए इस पीस अभी छोड़ना होगा क्योंकि बॉर्डर बाद में बनेगा यह इस तरीके से पैटर्न आ गया अब यह वाले जो स्टिच होंगे इसमें वन वन डबल क्रोशिया बना लेगे यह देखिए इस तरीके से आ गया ठीक है तो इसी तरीके से आपको बनाना है तो मैं बना लेती हूँ फिर आपको आगे का बताऊंगे कि देखिए यहां पर मैंने 29 डू बनाई है और यह देखिए इस तरीके से आ रहा है कि में लिएए 7 इनच के बरावर टैण से थोड़ा से जाबार खारा है अब गल्य जाय आब गले का गले का शेफर देंगे वी ग्रला बनाएंगे हम इसमें तो गले का शेफ देंगे इसके बाद हम ने देखिए ये और भी हमारा नीचे बॉर्डर बनेगा तो आप जिसे कोई और साइस बना रहे हैं तो बच्चे का नाप लेते हुआ आप बनाईए ठीक है तो यह मैं अंदा जिसे बना रही हूं जो मेरे पास नाप बनाई है क्योंकि बच्चों के साइज भी सेम नहीं होते तो चैस्ट में और इन सब चीजों में आर्म होल में अंतर हो सकता है तो मैं गला भी अंदा जिससे बना रही हूं ठीक है तो दिखे अब हम गला का शेफ देंगे तो यह 29 हमने रो बना लिए 30 वाली रो बनाएंगे तो 30 व यहां पर फाइफ अगर फोर आ रहा हूं तो कोई दिकत नहीं है आपको जो बीच वाले जो बीच के जो स्टिच हो वहां से आप स्टिच घटाना शुरू कर देजीगा दोनों तरफ का कोई जरूरी नहीं है कि यहां पर आपके और नमबर में ही आपके पैटन होने चाहिए के उए इवन नमबर में यह पैटन है तो भी जो स्टिच के इगा देखिए यहां पर आया तो यहां से स्टिच की घटाना शुरू कर देंगे ठीक है मैं यह बना खें तो यह देखी 30 वाली जो रो है इसको बना के यहां तक आ गई हूँ और यह देखी बीच के जो दोनों स्टिच है इनको मार्क किया हुआ है तो यह देखी यह 1 2 3 तो यह देखी यह दोनों को एक कर देंगे के अव्य है तो ऊसथ से वहमें एसे ही बनाना है तो हम जो रो होगी उसके शेयग के हम वहां से यहां से हम बनाते होई यहां तो जब यहां से रोज शुरू करेंगे तो इसको यहां से शुरू करेंगे इससे पैटन से इम आए ठीक है अब देखिए यह जो दूसरा इस्टिच है इन दोनों को भी एक कर देंगे आप देखिए जैन वन बनाएंगे और इस तरह पुलेट जाएंगे ठीक है अब ठीक है जब लास्ट में आएंगे तो इन दोनों के बीच में एक स्टिच बनाएंगे और यहां पर जो पैटन है वो ऐसे ही चलते रहेंगे जब घटाने की बारी आएगी तो हम इनको घटा देंगे और ठीक है तो पहले मैं एक का रो और आपको बता दूँगी तो इस रो क को बनाते हुए मैं इस तरफ से वापस इस तरफ आते हुँ तो यह भी रो 31, 32 वाली रो में गले की तरफ आ जाते हों तो इस तरफ है और लास्ट के दो स्टिच बनाएं एगे लिए हम ने यह जैन वण और यह फ़र्स डबल कुरूश्य बना था यह और यह आप क्या जो chain one और first double crochet है इन दोनों के बीच में से stitch लेंगे इन दोनों के एक कर देंगे ठीक है फिर chain one बनाएंगे इस तरफ पल्टेंगे और next follow stitch में one double crochet बनाएंगे तो मैं यह सेम इसी तरीके से बना रहा है तो मैं एक तरफ का गला बना लेती हूँ फिर आपको दूसरे तरफ का भी बता दूँगी ठीक है तो देखे यह मैंने यहां पर एक तरफ का गला बना दिया है और देखे इसमें इस तरीके shape आया है और armhole की cutting हम इस स्वेटर में नहीं देंगे थोड़ा easy रहेगा बनाना इसलिए भी देखे यह देखे वैसे भी ज्यादा जरूरी नहीं है इस तरह के स्वेटर में आर मॉल की cutting देना अब कि देखे यहां पर मैंने बनाई है 123456789 1011 और 12 रोब नहीं है यह नैक में अब देखे दूसरी तरफ के बनाएंगे इस के लिए हम की यह वाला जो स्टिच है नेक्स्ट वाला इससे धागे को जोड़ लेंगे तो दिखे यहां से हमने जस्ट पास वाले स्टिच से धागे को टैच किया है चैन वन बनाएंगे और नेक्स्ट वाले स्टिच में बनाएंगे इसमें हम जाते विक चैन वन वाला स्टिच बनाएंगे और आते विक दो स्टिच को एक करेंगे कि यहां से यह हमें इस तरीके से रहे हैं यहां पर हम इसी तरीके से कर रहे थे आते वक्त दो इस्टिच को एक कर रहे थे और जाते वक्त चैन वन बनाके नेक्स वाले स्टिच में स्टिच बनाया तो यह हमने चैन वन बनाया और नेक्स वाले स्टिच में स्टिच बनाया इस 30 वाली रो है dhatch even confused हो गे है 1234 5678 910 11 12 13 14 15 16 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 30 वाली रो है 10-20 वाली रो है और फ्रक्षिज में अब यहां से हम यहां पर हम पैटर्न नहीं बना रहे हैं अब यहां पर हमें यह बनाते हुए मैं यह 30 वाली रो है 31 वाली रो पर यहां इस तरफ बना के इस तरफ आ जाती है अब देखे यह 31 वाली रो है यहां से हम बना के गएते हैं वापस यहां के यह जो दो स्टिच है लास्ट के इन दोनों के गली की तरफ से है यह यह वन और यह जो next वाला चैन वन और फ़र्स डबल क्रूशे के जो है इन दोने के बीच में से ही स्टिच लेंगे और इसको भी एक कर देंगे फिर चैन्ट बनाएंगे और इस तरफ पलट जाएंगे और नेक्स वाले स्टिच में इसमें नहीं बनाना है इसमें बनाएंगे तो आपके स्टिच घटे का नहीं तो इसी तरीके से जितनी हमने यहां पे रो़ बना लेंगे, तो इसको मैं बना लेती हूं, फिर हम पीछे का और सीव सीवू कर लिए है, अफिर के इसके बाद बैक बनाइے धिया है है कि अगर आपको छोटा लगता है तो थोड़ा और पीछे से इस जब हम back बनाएंगे, तो पहले हम chains बनाएंगे, तो आप chains को फ्रेंट वारे से nap लीजा है और एक दो रोब बनाने के बाद नाप पिएगा, back में हम कोई pattern नहीं डाल रहे हैं हाएक स्टिच में एक एक स्टिच बना रहे हैं, तो पहले में यहाँ chain बनाऊंगी और पीछे आगे वाला जो हिस्सा है उससे नाप लेंगे बैक का पार्ट थोड़ा सा गला हम बैक में भी बिनाएंगे अगर ये मुझे थोड़ा सा छोटा लग रहा है इसलिए मैं बैक में बनाऊंगी अगर आपका गला पहले से आपने थोड़ा बड़ा बनाया हुआ है तो यहां पर थोड़ा से खीच भी लेंगे तो पता नहीं पड़ेगा आपको कि आपने पकड़ा और खीच लिया ये बराबर में लगेगा लेकिन जब आप एक दो रो आगे बनाएंगे तब आपको पता पड़ेगा कि ये इसके बराबर है कि कम या जाता है देखिए ये इस पताने से स्टिच मुझे ज्यादा लग रहे है इसमें ठीक है तो यहां पर मैं थ्री स्टिच कम कर दूँगी कि यहां पर ये 3 स्टिच एक्सनाइ बनाये तो फिर मैंड़ यहां से 70 स्टिच बनाये तो पहले बनाके देखेंगे अगर कम ज्यादा लगेंगे तो फिर वापस से पर शेयंज करओं गी मैं देखें객 स्टिच है तो देखें अब हम इसमें क्या करेंगे जो हमने एक्स्ट्रा दो स्टिच बनाए थे वह नहीं बना रही हूं मैं एक चैन कर रही हूं और यहां पर हो गए यह 69 स्टिच ठीक है तो यहां से हमने वन टू त्री स्टिच छोड़ेंगे और जो फूर्थ वाला है उसम आगे पीछे हुआ ना तो फिर आगे का हिस्सा या तो पीछे की तरफ दिखने लगेगा अगर वह बड़ा हुआ या छोटा हुआ तो यह वाला हिस्सा आगे की तरफ दिखने लगेगा तो इसका जो नाप है वह ब्लुकुल बराबर आना चाहिए ठीक है तो पहले मैं इस पास्ट वाले स्टिच में एक वन डबल कुरोशिया बनाएंगे अब यहां से हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बना लूँगी और देखे वो जो मैंने आपको बताया था उस वाले हिस्थे में भी बदा था हमें ने कि चैन 3 जो हमने स्टार्टिंग में स्किप की है वो हमार फास डबल क्रुशिया है तो उसकी लास्ट वाली जो चैन होगी उपर वाली उस पर आपको एक डबल क्रुशिया बनाना है तो इसको मैं बनाके लास्ट में आ जाती हूँ उआ एक पार और बता दूंगी फिर हम इसको वापस ना पेंगे कि ये उसके बराबर है कि नहीं तो देखे ये second row के last में आ गए है और ये देखे ये three chain थी जो हमने skip की थी तो इसकी ये देखे कि यहां से जो सबसे उपर वाली chain है उसमें एक वंडबल कुरूश्या बना देंगे ठीक है ये इस तरीके से अगर नहीं बनाएंगे तो एक स्टेच और कम हो जाएगा अब इसको नाप लेंगे अब देखे इसको नाप पर ने ये देखे अब ये बराबर आ रही है और आगे बारे में हमने 70 लिये थे ये 79 में ही स्टेच कम किया था ये बराबर आ रही है तो आप नाप लीजिए ये मेरे कहने से आप मत कीजेगा नाप लीजिए इतने same stitch मत लीजिएगा हो सकता है आप की बनाने में या उसमें कुछ कमी हो या कुछ अलग वो हो तो फिर हो सकता है कि उतने ही स्टिच आए या ज्यादा है मुझे ये 79 जो मैंने लिए जितने stitch लिए थे उतने perfect बने हमने total 79 स्टिच लिए थे sorry 69 और 69 में से हमने 3 को skip किया और 4 वाले stitch में 1 double crochet बनाया है अब देख गला घटाऊंगी पीछे वाला तो पहले मैं इसको बना लेती हूँ और फिर कहां पर गला घटाना है और कितना हमने गटाए यह आपको बताऊंगी मैं तो पहले मैं इसके कम से कम यहां तक तो हम कर लेंगे last की 2 या 3 दो रो में ही थोड़ा सा गले का shape देंगे तो देखिए यह मैंने back part बना लिया अब देखिए फ्रंट में हमने यही रो जो बनाई है वो 40 रो बनाई है यह देखिए फ्रंट में 40 रो बनाई है लेकिन यह देखिए यह जो cable stitch है इसकी वज़े से यह जो पार्ट है वो सिकोड गया है तो यह लंबाई में भी सिकोड़ मेंने तो देखिए यहां पर 34 रो ही बनाई है मैंने और ये इसके बराबर हो गया है- बस दो रो और बनाएंगी मैं अभी ज़ो इसके बराबर हो जाएगा तो आप भी इसी तरीकर से नाप के पहले फिल्ट के बराबर बनाने है कि इससे बड़ा हो जाएगा यह सिकडा है इस वज़ेशा हमने यहां पर 34 36 रोही बनेंगी यहां पर तो देखेए अब यहां पर इसको अगर में कउंट करूंगी तो 24 stitches हैं लेकिन यहां पर देखिए जब हम इसको बराबर में रखेंगे यहां पर 18 stitches के पीछे वाले 18 stitches आगे 24 stitches के बराबर हो रहा है तो आपको क्या करना है कंदे उतने ही बनाने हैं जितने यहां पर हो रहे हैं इस तरीके से ना पलीजिए और दो रो जो बनेंगी वो सिर्फ इ हैं यहां पर stitches का सब तरफ अंतर आ रहा है ठीक है तो अब यह दो रो बनाएंगे जो सिर्फ यहां यहां बनेंगी 18 stitches पर बनाऊंगी मैं दोनों तरफ से तो आप अपना पूरा मीजरमेंट लेकी ही बनाईए ऐसा नहीं अंदा जिससे आपने बना लिया कि इसमें रो बनाएं फिर आपका आगे पीछे का जो पार्ट है उसमें दोनों में अंतर हो जाएगा और फिर जब आप उनको जोड़ेंगे तो आगे का कंदा पीछे और फ फार्स्ट वाले स्टिच में ही हो नदबल कुरूशिया बनाएंगे है और कि हैसे 18 स्टूशे मैं बना लिती हूं कि यहां बना लिए हैं चैनल बनाएंगे और वापस से पलट जाएंगे और हर एक स्टिच में यहां से हर एक स्टिच में एक डबल कुरुशा बना लेंगे इसे ही हमें दूसरी तरफ भी करना है ठीक है तो दोनों तरफ में बना लेती हूँ और इसके बाद स्लीव बनाना बताऊंगे मैं इसके ठीक है तो दोनों तरफ यह बराबर नापते हुए डबल कुरुशिय बना लेंगे तो देखिए आप स्लीव बनाएंगे अब मेरे को एक चीज और थोड़ा ध्यान आई मुझे पहले मुझे ध्यान नहीं आया था लेकिन देखिए आप यह जो पैटर्न हमने बनाया है फ्रेंट का पहला मेरा बन गया था फिर उसके बाद मुझे ध्यान आया कि मैंने फ्रेंट का बनाया है तो यह अगर इस पैटर्न के साथ अगर आप हाफ डबल क्रोशी की रो बनाएंगे ना तो हो सकता है आपका फ्रेंट और बैक में आपको सेम रो आएं सेम स्टिचेस हो ठीक है तो इस की वेज़े से अगर डबल क्रोशी की वेज़े से थोड़ा हमने इसके साथ में डबल क्रोशी की रो बना दी है इसलिए थोड़ा सिकोड गया है पैटर्न और यह रो भी सिकड़ी होई है अगर आप हाफ डबल क्रोशी की रो बनाएंगे तो आपका बैक का और फ्रेंट का स स्टिचिस हैं वह सेम सेम आए ज्यादा अंतर नहीं आएगा उसमें ठीक है अब देखे स्लीव के लिए मैंने सिक्स्टी स्टिच जिए हैं सी स्लीव में हमारे थ्री पैटर आएंगे तो देखे मैं आपको पहले यह स्टार्ट कर लेती हूं उसके बाद बताऊंगे मैं आपक से वन टू थ्री छोड़ेंगे और जो फॉर्ट फाला होगा उसमें डबल कृश्या बनाएंगे यहां से यह जो फस्ट रो है स्लीव की यह हम आर्म होल से शुरू कर रहे हैं और रिस्ट तक बनाएंगे स्टार्ट हमने आर्म होल से किये तो आपको जितना आर्म होल हुए जितना ढिला आपको चाहिए उतनी चैन्स बना लीजिए तो चैन्स यहां पर देखे मैं आपको पहले हिसाब बताऊंगे कि मैंने किस तरीके से बनाई है तो पहले यहां पर हर एक स्टिच में एक डबल कृश्या बना दे हुए मैं लास तक आ जाती है फिर आपको ब स्टिचेज रखेंगे उसके बाद बनाएंगे और लास्ट में भी हमारे थर्टीन आएंगे यहां पर देखिए यह हम हर थरड वाली रोप स्टिच घटाएंगे तो जो पैटन बीच में नहीं आए इसलिए मैं यहां पर देखिए 13 स्टिचेज इस तरफ रखें 13 स्टिच तो जिससे हमारा पैटन भी ठीक से आएगा और जब हम इस्टेज घटाएंगे तो पैटन बीच में नहीं आएगा क्योंकि फिर प्राब्लम भी आती है और पैटन सब के लिए इजी नहीं रहता जब पैटन में घटाना या बढ़ाना होता है तो इजी नहीं रहता तो जो हम बैक में घटाएंगे यहां साइट में दोने तरफ तो आपको प्राब्लम भी नहीं आएगी देखे चैन बनाएंगे और इस तरफ पलट लेंगे और यहां से हम यह देखे फर्स वाले स्टिच में यह वन डबल कुरूशिय बनाया है अब थर्टीन स्टिचेस टोटल 13 बनाऊंगे मैं यहां से वन टू थर्टीन बना लीती हूँ तो यह दिखे थर्टीन डबल कुरूशिय बना लिया है अब फिर सम पैटर डालेंगे यहां पे द्धागे को दो वाला पिटेंगे वन टू त्री स्टिच छोडेंगे और देखे यह फोर्थ वाला है इसमें फ 5th वाले में बनाएंगे 3rd वाले में बनाएंगे जो पीछे वाले हैं उन में बनाएंगे 1 2 3 4 भी कोशिश करती हूँ की जो भी मैं आपको बताऊं थोड़ा easy रहे क्योंकि ये बनाने में तो होड़ी difficulty आती क्योंकि कहीं पर हमें घटाना या कहीं बढ़ाना है तो इन सब चीजों में जो pattern बनते हैं उसमें काफी difficulty आती है तो इसलिए मैं कोशिश करती हूं कि आपको easy रहे ये बनाने में और आप देखे यह यहां पर हम 8 double crochet भी बनाएंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 अब फिर से हम यही पैटर्न डालेंगे यह वान टू थ्री तीन बार यह वाला पैटर्न आएगा इसमें तो मैं बना लिती हूं फिर लास्ट में बताऊंगे लास्ट में कितने स्टिच बने कहां से हमें क्या करना है पहले में यह फिर इसके बाद भी हमें यह डबल क्रूशे ही बनाने फिर यह वाला पैटर्न बनाना है तो दिखे यह हमने यह पैटर्न में ला लिए थी अब यह लास्ट में हम पस थर्टीन डबल क्रूशे ही बचे हैं लास्ट के जो डबल क्रूशे है बना लूँगर जो हम ने चैन 3 स्टार्टिं Gen 3 में सकिप की की ती उसके पी डबल क्रूशे बनाना है तो इसको मैं लास्ट पेना लेती ह। इसको मैं लास्ट दर्ध पना ली थी ह। गना लीए हर आधिए रहती है फेस्ट है यह सब्सक्राइब ऑलिए सेकेंड है इस दोनों को एक कर देखेंगे यह एक स्टेच हो गया दो एक हो गया अब यहां से पैटन पर ही रिपीट करना है पैटन में कोई अंदर नहीं पैटन सहीम तरीके से बनेगा सिस्टार्टि में कि कि यहां तक स्टिच बनाया है यह वाली रो है यह हमें बैक पॉस्ट स्टिच बनाने हैं सारे अब यह वाली स्टिच भी में बना लेती है अब इस रो के लास्ट में आजाती है ठीक है इ 갖고 रो करें साएब बना लेती हुआ के लास्ट वाली रो के लास्ट में वाली लास्ट में आगे था करें हमने फिरे यहां बनाएंगे इस तरह पलटेंगे और देखे यही पे एक डबल क्रोशिय बनाना है तो आप पैटन को ध्यान रखेगा और सीक्विन्स को ध्यान रखेगा तब सेम आपकी जो स्लीव है वो दोनों सेम बनेगी तो पैटन यही बनेगा और हर थर्ड वाली रोपय आपको स्टिश घटाना है ठीक है अगर कोई और साइज बना रहे हैं बड़ा साइज है तो आप बेगा में बना हैं अगर बड़ा साइज बना रहे हैं तो से ठीक है अगर आप नीचे से बनाना शुरू कि खाल न है तो फिर आपको दीखने आई क्योंकि स्ट्रेंगे यह घ्टाना है जिसे शिप सेम माय ठीक है अगर आपने इक नहीं बड़ा आ लाइन आएगी, slant वो नहीं आपाएगी, तो यह अच्छा भी नहीं लगेगा दिखने हमें, तो इस sleeve को मैं बना लेती हूँ, last मैं border किस तरीके से बनाना है, यह आपको बताऊंगी, तो पहले मैं इसकी लंबाई पूरी कर लेती हूँ, तो देखे, यहाँ पे मैंने 24 रो बन बनाना है हमें, पैटन नहीं डालेंगे, इसके बाद हम फिर border बनाएंगे, तो यह 25 फवाली रो है, chain 1 बनाएंगे, टोटल जो लेंस रखेंगे, हम इसकी साड़े 12 इंचिस रखेंगे, तो आप ना पलीजिए, आपको जितना जाएंगे, आप उस साबसे रोज बढ़ानी ह हैं कम करनी है, साबसे कर सकते हैं, chain 1 बनाएंगे, और first stitch में double crochet बनाएंगे, और यहां से हर एक stitch में double crochet बनाना है, यहां, यह 3 stitch हैं, इन पर पहले बनाएंगे, 1, 2, 3, sorry, यहां 2 पर ही बनाएंगे, हमने 1, 2 इस पर बनाया है, और यह इस बीच वाले stitch पर नहीं बनाएंगे, थोड़ा फैल जाएगा, यह वाला बीच वाले, यहां पर 1, 2 पर बनाया, यह बीच वाले stitch स्किप कर देंगे, और यह जो next 3 हैं, इन पर बनातेंगे, 2, 3, चीक है, इसी तरीके से यह रो में पूरी बना के लास तक आ जाते हूं, 26 वाली रो बनाएंगे, चैन 1 बनाएंगे, और इस सरफ को लट जाएंगे, और देखे, यहां पर एक double crochet बनाएंगे, यह first double crochet, अब देखे, एक front post बनाना है हमें, और एक back post stitch बनाना है, देखे, front post और एक back post, इसी तरीके से इस रो को में लास तक बना लेती हूं, इसके बनाएंगे, तो वह आपको बता दूँगे, तो पहले यह रो बना लेती हूं, और next वाली बताते हूं, तो देखे, यह rule बनाएंगे, last वाला जो stitch है, इसमे एक one double crochet बनाएंगे, चैन 1 बनाएंगे, इस सरफ को लट जाएंगे, first वाले stitch में एक one double crochet बनाना है, यह रो भी same ही है, देखे, यह जो में front post दिख रहा है, इसको front post बना लेंगे, और जो back post दिख रहे हैं, उनको back post बनाना है, तो यह रो में बना लीती हूं, फिर इसमें एक रो में बनाऊंगे, जो color change करेंगे हम उसमें, तो यह सभी जगे हमें करना है, गले पे भी, और दोनों sleeves पे, और नीचे border में ही, ठीक है, वहाँ पे भी सेम इसी तरीके से होगा, तो मैं इसको बना लीती हूं, तो थीखे, यह 26 रो में 27 रो बना रही हूं, इसमें मैं यहाँ पे यह एक रो सिर्फ वाइट कलर की बना रही हूं, तो आपका जो color combination में अच्छा लगे, आप कहीं भी में डालना है, starting में डालना है, border पे वहाँ डाल सकते हैं, यह pattern, फिर बाद में यह जो धागे होंगे, इनको stitches में डाल देंगे, जिससे यह finishing आजाएगी इसमें, और extra होंगे, जो काट देंगे, chain one बनाएंगे, और इस तरी पलट जाएंगे, first one stitch में ही one double crochet बनाएंगे, और इसको front post बनाएंगे, जो front post बनाएंगे, और जो back post बनाएंगे, और इसके बाद वापस से यह blue वाला color यूज़ करेंगे, ठीक है, इसको भी में बना लेती हूँ, तो दिखें, यह बना लिए हमने, यह धागया से काटती है, इसको इसमें से लिका देंगे, और फिर वापस ब्लू कलर यूज़ करेंगे, जो हमने पहले यूज़ कर रहे थे, यूज़ वर्ण बनाएंगे, और पललट जाएंगे, और जैसे हम रो बनाये थे, वैसे ही बनाएंगे, दीकी फरंट पोस्ट है, इसको फरंट पोस्ट बनाएंगे, और जो बेक पोस्ट है, उसको back post बनाएंगे तो दिखे ये मैंने एक sleeve बना के रखे हुए तो ये बनने के बाद फिर हम यहाँ पर वापस से ये जितनी रो इतनी आप देख लीजिए मैंने यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 रो बनाई हैं तो आपको जितना बड़ा border चाहिए उससाब से इसको आपको बना सकते हैं तो मैं ये दोनों sleeves बना लेती हुँ पहले उसके बाद फिर हम आगे बनाएंगे तो दिखेंगे, sleeve हमने बना ली, front bag बना ली तो दिखेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, कंधे से लेंगे तो दोनों दोर्फ से पहले हम कंधे से लेंगे, यहां में कंधे सुई से सिल रही हैं, आप चाहें तो क्रूशिय से सिल सकते हैं पहले कंधे सिल ले हैं, उसके बाद फिर हम sleeves जोड़ेंगे और फिर उसके बाद side ने जोड़ेंगे और फिर हम गला बनाएंगे और निच्चे का border बनाएंगे इसका इस तरीके से यह हमने दोनों front हैं उनको अंदर की तरफ रखा है और जो back part है, देखिए उलटा side यह है उलटा side यह है is तरीके से सिलेगे तो ए मैं पहले दोनों कंधे सिल लेती हूं तो देखिए हमने कंधे सिल दीया अब इसके बाद हम sleeves' सिलेंगे, तो sleeves' सिलने के यह घरना यह हमारा front है और यह फ्रन्ट है यह फ्रंट है अब देखिए इस तरीके से और इसको आपको क्या कर Da करना लें बिल्कुल बीच और बिच यहां से इसको कंधिक यह तो कंधी की सिलाई और इसको हम बीच वाले हिस्से को बिल्कुल बरावर में रख लेंगे इस तरीके से यहां पे इसको किसी भी चीज से आप अटेच करते हैं अब यहां से लेके यहां से लेके यहां तक हम यहां पे स्लीव सिल लेंगे इस तरीके से आप दोनों साइड़ों में स्लीव सिल लेंगे फिर हम इसकी साइड़ों सिलेंगे फिर रिस्ट से लेके वेस्ट तक ऐसा एक साथ सिलेंगे ठीक है तो यहां से हम स्लीव सिलेंगे को पकि यह हैं और स्लीव को डोनों साडेंगे हमारा वाक साइड ऑपर की तरफ है. फ्रेंड साइड नीचे की तरफ है इस तरीक है सिलना है तो मैं स्लीव सिलना हुँ दोनो्स तो दिक बनेगे और फिर मों कॉइनगे का बार्ड बनाएंगे उस यहां से बिलकुल यहां सिलाई है वह से स्टार्ट कर रहे हूँ तो आप को क्या करना ना को यहां यहां से लेक्टे सियम यहां तक से मुरिआ होने चाहिए आपको काउंटिंग का ध्यान रखना होगा ठीक है तो यह हमने जहां जॉइंट लगाए था यह पीछे की तरफ से स्टार्ट कर रहे हैं इससे थोड़ी सी जो जॉइंट आएगा वह भी पीछे की तरफ दिखेगा फ्रेंट पे नहीं दिखेगा कि अगरेंगे और इसी में एक फ्रंट डबल ग्रोशिया बनाएंगे देखे यहां से थोड़ी थोड़ी यह दिखे यह तो खड़े स्टिच है यहां पर तो में थोड़ी दूरी पलेना यहां तो हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बलेना है यहां से थोड़ी दूरी पर एक स्टिच ले लेंगे यह ले लेंगे यहां से हर एक स्टिच में एक एक स्टिच लेते हुए कर देह 54 है कि यहां से लिए पूर यहां तक हमएं बनारा है यहां भी आपको थोड़ी थोड़ी दूरी दूरी पर लेना है एक इस्टिज बहुत ज्यादा पास नहीं होने जी है तो यह यहां स के पूर अ का बीच मैं और बाकी यहांों पूरा बना लेती हूं उसके बद हम आगे की रोग बनाएंगे दिखें यह मैंने पूरे में एक रोग डबल क्रोशिय की बना ली है और यहां पेस को स्लेप स्टिच से अटैच कर देंगे यह जो फरस्ट चैन और फरस्ट डबल क्रोशिय बनाया था इसके वीच में देखें बनाएंगे एक फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और एक बैक पोस्ट इस्टिच बनाएंगे चैन और फरस्ट डबल क्रोशिय यहीं बनाएंगे उसके बाद एक फ्रंट पोस्ट बनाएंगे यह हमारा फरस्ट डबल क्रोशिय हो गया यहां पे एक फ्रंट पोस्ट बनाएंगे is a Dh middleman अपर जाएगा और अगर आको लगता है कि पहीं ये बहुत जाधा धिला हो रहा है यापको बड़ा लग रहा है तो आपकर देखिये यहां पे एक-dwards टिचिक कम कर दी जी यहां पे back में यहां पे घल सोभी है यहां पर आजाती है, यहां ंपर हम स्टेम ऍपाव्ला वाला स्टिच यह यह वाला कॉर्नर वाला स्टिच है तो क्या करना है यह यह करना है, यह स्टिच को एक करना है इसको दिखिए पूरा नहीं बनाएंगे आदा बनाएंगे फिर दिखिए नेक्स्ट जो बीच वाला है इसको लेंगे इस तरीके से और दिखिए पहले दो में से निकालेंगे और फिए चारों में से निकाल देंगे अब यहां से फिर से जैसे हम बनाया थे यह बैक पॉस्ट है तो इसको फ्रेंट पॉस्ट बनाएंगे और इसी तरीके से फ्रेंट पॉस्ट बैक पॉस्ट बनाते हुए जहां से हमने स्टार् अब नेक्स्ट रो हम वाइट कलर यूज करेंगे जैसा हमने बार्डर में यूज किया था वही कलर यूज कर रहे हैं बस एक रो हम इसकी बनाएंगे यहां से हम यहां से जॉइंट करेंगे तो दिकर यह हमने यहां जॉइंट कर लिया अब दिकर से चैन वन बनाएंगे और एक टबल ग्रूश्याँ यही पर बनाएंगे इसको फ्रेंट बना देंगी जो बैक पोस्ट हैए उसको बैक पोस्ट इस्टिज बना देंगे तो बनाते हुए मैं वापस से यहां पर डिखे कि यह जो हमारा वी बना रहा है जहां पर ही कॉरner पर प्यागर पर यह बना कि हमारा यहीं पे इस्टिछ घटाने है और शो्पेशन नहीं करना तो यह मैं आ जाती हो बनाते हुए तो यह दिखिए यह हमारा बीच वाला स्टिच है यह दिखिए और यह हमारा फ्रेंट पोस्ट है यह बैक पोस्ट है यह बीच वाला है फिर यह फ्रेंट पोस्ट है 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 यह फ्रे से लेंगे तो बैक प् Deep sisters को से ही छोड़ देंगे और ये वाला जो है इसको फ्रेंट पोस्त लेंगे और इन तीनों को heger अ फिर वापस हम जैसे बना रहे थे बैक पोस्ट फ्रेंट पोस्त फ्रेंट फेय स्रण पोस्त बनाते हुआ लास्ट में आजाएंगे ठीक है यह कॉनर पर इस तरीके से यह आ रहा है ठीक है तो मैं बनाते हुए यह आ जाते हैं तो दिखे अब यह वन टू त्री और यह फोर्थ वाली रो बनाएंगे चैन वन बनाएंगे दिखे यहीं से धाग लगाएंगे दूसरा मैं वापस ब्लू कॉलर लगा रही हूं चैन वन ब बैक पोस्ट बनाते हुए है वापस यहां आ जाएंगे ठीक है चैन्वन यहीं पे एक वन डबल क्रोशिय बनाएंगे एक वन फ्रॉंट पोस्ट इस्टिच बनाएंगे और बनाते हुए यहां वापस से कॉनर पे आ जाते हुए तो दिखिए यह फोर्ट वली रोख है यहां आ अगा है यह आप यह abrasion है यहas pa दश्प्रांट पोस्ट और यह बैक पोस्ट तो क्या करेंगे यह वाला इन दोनों को एक करेंगे है यहे फ्रंट और यह वाला जो बैक पॉस्ट है इसको एक कर देंगे रों कि एक स्टिच हम यह जो फिर दा किया था इंदिए रोगनें रोगनें यह घ्द पोस्ट श्टिच बना देंगे फिरो प्रोह्त खीक है अब यह जो नेक्स्ट दोख्षी है फ्रेंड एक बैग पोस्ट है इसको और इसको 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 बीच में इसको slip stitch से attach कर देंगे ठीक है अब दीखिए चैन बन बनाएंगे और यहीं एक double crochet बनाएंगे और दीखिए अब यह जो row है इसमें एक front post एक back post जो है हमारा stitch जो front post है उसको front post और जो back post बनाते हुए पूरा बना लेंगे इसमें stitch नहीं इखटाएंगे पूरा round में बनाके यहां जाएंगे इसको काप देंगे फिर हम नीचे वाला हिस्सा बनाएंगे ठीक है बस इसमें एक row यह वाली last बनाते हुए पूरा यहां जाएंगे देखें फिफ्थ वाली row मैं आपको कह रहे थी हर एक stitch में front post back post बनाना है लेकिन यहां पर भी हमें थोड़ा सा एक करना पड़ेगा नहीं तो यह जो shape है वो खराब हो जाएगा मैंने बनाके देखा थोड़ा problem आए थी इसमें तो देखें यह हमने front post back post को एक किया था देख देखें यह middle वाला जो front post है यह और यह side वाला है यह क्योंकि इसमें हमने front post और back post stitch उनको एक कर दिया था इसलिए यहां पर back post stitch बचे ही नहीं है यहां पर यह जो तीनों front post है बीच का और side के इन तीनों को हमने एक कर दिया अब इसको last तक बनाते हुए यहां आ जाती हूँ मैंना starting में आपको गाता कि ऐसे ही बनाने है लेकिन अगर नहीं बनाएंगे तो यह shape खराब हो जाएगा इसका जो यहां पर shape आ रहा है ठीक है तो इसको बनाके मैं यह last तक आ जाती हूँ अब हम इसके बाद नीचे वाले इस सब बनाएंगे तो दिखे यह नीचे का border हमें सेव वैसे ही बनाना है जैसे sleeve पर बनाया था मैं इसमें ज्यादा detail आपको नहीं बताऊंगी वीडियो बहुत बढ़े हो जाते हैं अब दिखे यहां पर हमने एक stitch यहां बनाया और एक stitch यह बनाया यहीं पर हर एक stitch में हर एक जो chain है नीचे हमने से start किया और फिर उसके बाद जितनी रों हमने यहां पर बनाई है sleeve पर उतनी ही रों हम यहां बनाएंगे यहां पर ठीक है अगर आपको लग रहा है कि ज्यादा बड़ा हो रहा है तो एक कम ज्यादा कर सकते हैं कोई problem नहीं है तो मैं पूरा बना लेती हूं उसके बाद आपको अगर आपको मेरा वीडियो किसंत आया हो तो प्रीज लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और अगर आपकी कोई क्वेरी हो ताब मुझे कमेंट बक्स में कमेंट कर लिजिएगा थैंक्स फर वाचिंग